हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आज हम बात करेंगे super Area, carpetarea और built up area के बारे में। real estate में ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन वर्ड्स हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं और बिल्डर्स के हिसाब से ये टर्म्स कैसे होते हैं और किस तरीके से क्लाइंट को पेमेंट करना पड़ता है, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। carpet Area, carpetarea जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि carpet Area वो एरिया होता है जहाँ पे कारपेट एक्चुअली बिछाई जा सकती है। तो अगर कोई builder जैसे कोई बिल्डिंग बनाई या कोई घर है, उस घर में वॉल्स होती हैं, बालकनी होती है, स्टेयर्स होती हैं, बाहर का कॉमन एरिया होता है, तो ये सब एरियाज़ को अलग-अलग तरीके से डिवाइड किया जाता है। carpet Area आपके घर के अंदर का वो एरिया जहां आप कारपेट बिछा सकते हैं। जैसे अगर हम Hindi में बात करें तो वही एरिया है, और इंग्लिश में अगर बात करें तो carpet area is actually that space which can be use for laying a carpet और net usable area is called carpet area. RERA ने बताया कि carpet area means net usable area, जो कि आप अपार्टमेंट के अंदर यूज़ कर सकते हैं, उसको rera के हिसाब से carpet Area कहा जा सकता है। लेकिन जो एक्सटर्नल वॉल्स हैं, इंटरनल वॉल्स हैं, बाहर की चीज़ें आती हैं, वो इस एरिया में नहीं आती हैं। अब rera के हिसाब से जो carpet Area है वहाँ पे भी बिल्डर्स के साथ थोड़ी सी टर्म्स एंड कंडीशन डिफरेंट हो जाती हैं। बिल्डर्स जो super Area carpetarea दिखा देता है, एक्चुअली कोई भी बंदा, कोई भी client at the time of handing over वो उसको मेज़र तो करता नहीं है कि उसका फ्लैट कितनी वैल्यू की कितनी साइज़ के हिसाब से मिल रहा है। तो इसके हिसाब से भी rera ने एक गाइडलाइन जारी की कि जो भी, जब भी builder ने क्लाइंट को फ्लैट बेचा तो उस वक्त जो भी carpet Area, super Area या जो भी एरिया दिखाया गया है वो carpet Area किसी भी तरीके से तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। एक्चुअली तो कोई client at the time of handing over देखता ही नहीं है, लेकिन इसको देखना चाहिए, इसको प्रॉपर मेज़र कराना चाहिए, क्योंकि इसी के हिसाब से आप पेमेंट करते हो। carpet Area super Area के हिसाब से करते हो। तो carpet Area की डेफिनेशन आपको समझ आ गई होगी। carpet Area वो एरिया है जहाँ पे आप कारपेट बिछा सकते हैं, और जो है उसकी rera के हिसाब से जो आपने फ्लैट ख़रीदा है वो तीन परसेंट से ज़्यादा carpet Area builder को नहीं बढ़ाना चाहिए। अब बात करते हैं हम built up area की। अगर फार्मूला की बात करें तो जो फार्मूला है carpet Area का, area of bedrooms, living rooms, balconies, toilets में से अगर थिकनेस ऑफ इनर वॉल, जो अंदर की वॉल्स हैं उसकी थिकनेस को घटा दे तो वो एरिया टोटल carpet Area हो जाता है। Built up area, built up area carpet area plus area of walls, inner and external walls और एरिया ऑफ बालकनी, ये built up area हो जाता है। लेकिन इसके हिसाब से भी आप पेमेंट नहीं करते हैं। builder जो आपसे चार्ज करता है वो चार्ज करता है super Area के हिसाब से। अब super Area क्या होता है? super Area या super built up area, built up area plus common areas. Actually क्या होता है तो जो built up area एक फ्लैट का होता है, फ्लैट का built up area होता है जो कंस्ट्रक्शन में हुआ, और उसमें कुछ कॉमन एरियाज़ का एरिया भी लोडिंग के हिसाब से ऐड कर दिया जाता है, जैसे कि staircase, lobbies, lift lobby, club, swimming pool और वॉकवे एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो ये सुपर built up area या super Area इसको कॉमनली यूज़ करते हैं। ये इसके हिसाब से builder आपसे पैसा चार्ज करता है, यानी कि कोई भी अगर पैंतालीस सौ रुपये स्क्वायर फीट या छः हज़ार रुपये स्क्वायर फीट कोई बिल्डिंग में सेल हो रही है तो वो super Area के हिसाब से सेल करता है, जबकि आपको मिलता है सिर्फ carpet Area. super Area बढ़ जाता है वहाँ के, इसी के लिए एक फैक्टर आता है जिसको हम बोलते हैं loading factor. Super area divided by carpet area is equal to, अगर कहीं पे super Area ज़्यादा होता है तो 1.2 अगर आता है तो इसका मतलब है इसमें 20% की लोडिंग builder ने की है, यानी कि 20% पैसा आप ज़्यादा एरिया का पे कर रहे हो, जबकि आपको कारपेट में एरिया मिल रहा है, लेकिन 20% एरिया का आप पेमेंट ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि ये और builder ये एरिया ने जो है वो स्टेयर्स, लॉबीज़ और लिफ्ट।